नमस्कार, मैं हूं प्रवीण गौतम। दोस्तों, ABP News के पत्रकार Gyanendra Tiwari के साथ Madhya Pradesh के Jabalpur में जो कुछ हुआ उसके बाद विपक्ष वाले सवाल उठा रहे हैं कि पहले तो संबित पात्रा ही न्यूज एंकरों को बताते थे कि आपको क्या बोलना है और क्या नहीं बोलना है, क्या कार्यक्रम बनाना है। अब BJP के आम कार्यकर्ता भी फील्ड में रिपोर्टर को धमकाने लगे हैं कि आपको ये नहीं बोलना है, आपकी हिम्मत कैसे हुई सीएम का नाम लेने की। विपक्ष वाले सवाल उठा रहे हैं कि पीएम मोदी से सवाल पूछने के अलावा क्या अब किसी सीएम का नाम लेना भी अपराध हो गया है। आखिरकार Gyanendra Tiwari के साथ हुआ क्या? Gyanendra Tiwari वही रिपोर्टर हैं जो बागेश्वर बाबा के दरबार में जाकर उन्हें चमत्कारी बता रहे थे, उनकी, उनके जयकारे लगा रहे थे। शायद बाबा ने नहीं बताया कि आज आपके साथ खतरा भी हो सकता है। बाबा से पूछ कर जाना चाहिए था Gyanendra Tiwari को कि मैं आज ये कार्यक्रम करने जा रहा हूं, बाबा जी कोई खतरा तो नहीं है, पहले ही बता दीजिए। लेकिन शायद आज पूछ कर नहीं आए होंगे, तो BJP वालों ने उनके साथ क्या किया, जरा ये वीडियो देखिए जो यूथ कांग्रेस के प्रेसिडेंट श्रीनिवास बीवी ने शेयर किया है अपने ट्विटर अकाउंट पर, और BJP पर क्या सवाल उठाए हैं वो बाद में दिखाएंगे।
आप एंकर हो गए, ये सब बातें नहीं कर सकते। मुख्यमंत्री का नाम ले सकते, कैसे ले सकते हो मुख्यमंत्री का?
शिवराज सिंह चौहान का नाम क्यों नहीं ले सकता मैं? क्यों नहीं ले सकता? क्यों नहीं ले सकता? आप कैमरे में गुंडागर्दी कर रहे हैं, आप कैमरे में गुंडागर्दी कर रहे हैं, आप BJP के लोग गुंडागर्दी कर रहे हैं, आप लाइव प्रोग्राम में गुंडागर्दी करेंगे। क्यों नहीं लूंगा? क्यों नहीं लूंगा? क्यों नहीं लूंगा शिवराज सिंह चौहान का नाम? क्यों नहीं लूंगा नाम? क्यों नहीं लूंगा? गजब बात है। ये BJP के लोग हैं, ये संस्कार है, ये संस्कार है, ये संस्कार है आपके, आपके ये संस्कार है।
तो ये आपने देखा कि Gyanendra Tiwari अब BJP के संस्कारों पर सवाल उठा रहे हैं। हालांकि चैनल ने कोई बहुत ज़्यादा हल्ला नहीं बोला अपने रिपोर्टर के साथ ऐसे व्यवहार पर, लेकिन विपक्ष वालों ने इनकी आवाज़ ज़रूर उठाई है। श्रीनिवास बीवी लिखते हैं कि क्या हाल बना दिया है देश का, नौ साल में प्रधानमंत्री ने हिंदुस्तान में मीडिया का कोई सवाल नहीं लिया, अब उनके नेता कह रहे हैं कि आप BJP के भ्रष्ट मुख्यमंत्री का नाम भी नहीं ले सकते। खैर, बोया पेड़ बबूल का तो आम कहां से होए। इसके अलावा Kamal Nath क्या लिखते हैं वो भी देखिए। Kamal Nath लिखते हैं कि आज Jabalpur में एक टॉक शो के दौरान जिस तरह से ABP News के पत्रकार के साथ भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने दुर्व्यवहार किया, मैं कड़े शब्दों में उसकी भर्त्सना करता हूं। पत्रकार मुख्यमंत्री को लेकर सवाल पूछ रहे थे तो उन्हें जबरन चुप कराया गया। मैं मुख्यमंत्री से निवेदन करता हूं कि Madhya Pradesh में ऐसा माहौल पैदा किया जाए कि पत्रकार स्वतंत्र रूप से कार्य कर सके। सत्ताधारी पार्टी के कार्यकर्ताओं को गुंडागर्दी करने की छूट नहीं होनी चाहिए। तो ये Kamal Nath ने बात कही है और Madhya Pradesh में ये एक बड़ा मुद्दा बन गया है कि जब पत्रकारों के साथ ही ऐसे गुंडागर्दी की जाती है तो आम जनता की सुरक्षा की क्या गारंटी है।
Gyanendra Tiwari Madhya Pradesh में पिटते पिटते बचे हैं। अगर ऐसा किसी और पार्टी के कार्यकर्ता ने कर दिया होता तो शायद अब तक सारे न्यूज़ चैनल और सारे तथाकथित राष्ट्रवादी पत्रकार सोशल मीडिया पर तो कम से कम बवाल मचा देते, चैनल कार्यक्रम करता, कांग्रेस को घेरता, लेकिन चूंकि BJP से जुड़ा मामला है तो ज्यादा हंगामा नहीं मचा है। लेकिन ये मामला दिखाता है कि BJP कार्यकर्ताओं की क्या इस तरह की सोच हो गई है कि आप मुख्यमंत्री का नाम तक नहीं ले सकते। कोई भी पत्रकार किसी सीएम को या प्रधानमंत्री को भी बिना श्री या जी लगाए सवाल पूछ सकता है। श्री और जी लगाना पत्रकारिता के दायरे में नहीं आता। कई बार आप कटाक्ष के तौर पर जैसे मोदी जी बोल सकते हैं, उसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन ना ही ना भी बोले सीधे हम मोदी कह के भी संबोधित कर सकते हैं, नरेंद्र मोदी कहकर भी संबोधित कर सकते हैं। पत्रकारिता में श्री और जी लगाने का कोई चलन नहीं होता। BJP कार्यकर्ताओं को शायद ये पता नहीं है, क्योंकि शायद पीएम मोदी की भक्ति देखते देखते ये लगा है कि मीडिया को तो आदर से ही बोलना चाहिए हमारे नेताओं को। आप इस पूरे वाक्य को लेकर क्या सोचते हैं, comment बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। आप देखते रहे Public Meter. नमस्कार।